दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Oliver Goldsmith का एक फेमस एसे डिस्कस करेंगे जो काफी सारे सिलेबस में शामिल है, जिसका नाम है the man in black. वैसे आप जब ये ऐसे पढ़ोगे तो आपको कई बार ऐसा लगेगा कि कौन है ये man in black. Oliver Goldsmith ने इस ऐसे में कहीं पर भी नाम नहीं बताया कि कौन है ये आदमी, लेकिन हाँ, उन्होंने ऐसा जरूर कहा था कि इस कैरेक्टर को डिजाइन करने में उन्होंने काफी हद तक अपने फादर से इंस्पिरेशन ली थी, जो एक क्लर्जीमैन थे। लेकिन जो भी लोग Oliver Goldsmith को खुद जानते थे वो ऐसा बोलते हैं कि ये कैरेक्टर डिजाइन करने के लिए जो कैरेक्टर डिजाइन किया है, काफी हद तक खुद का ही कैरेक्टर Oliver Goldsmith ने पोर्ट्रे किया है। क्योंकि सैमुअल जॉनसन ने भी Oliver Goldsmith के लिए ऐसा बोला है कि ये एक मिक्स्ड पर्सनालिटीज के आदमी थे, जो पेन उठा ले तो बहुत ही वाइस आदमी थे। चलिए शुरू करता हूं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, इस ऐसे के जो राइटर है वो ऐसा बोलते हैं कि मुझे दुनिया में ज़्यादा लोगों की दोस्ती पसंद नहीं आती, क्योंकि मुझे जीतना, मेरी दोस्ती जीतना इतना आसान टास्क नहीं है। लेकिन मैन इन ब्लैक एक ऐसा आदमी था जिसकी दोस्ती मैं खुद जीतना पसंद करूंगा, क्योंकि वो बंदा मेरी रिस्पेक्ट के लायक है। इसका कारण मैं अगर आपको साफ बताऊं तो ये है कि वैसे तो वो पूरी दुनिया को ऐसा दिखाता है, ऐसा दिखाने की कोशिश करता है कि वो बहुत कंजूस आदमी है, लेकिन वो खुद नहीं जानता कि उसकी बातचीत से अंदाज़ा लग जाता है कि वाकई वो एक अच्छा आदमी है, लेकिन दुनिया को वो ऐसे दिखाता है कि वो बहुत सेल्फिश है। वैसे आप पूरी दुनिया में हज़ारों ऐसे इंसान देखोगे जो अपनी अच्छाई की शेखी मारते हैं, लेकिन ये एक अनोखा आदमी था जिसको अपने अच्छे बिहेवियर से नफ़रत थी। नफ़रत तो नहीं थी, वो छुपाने की कोशिश करता था, खुद को इंसानियत का दुश्मन बताता था। एक दिन मैं उसके साथ घूमने गया इंग्लैंड के एक गांव में। मेरी उससे बातचीत होने लगी। हम लोग जैसे चल रहे थे गरीबों को लेकर, जो गरीबों के लिए चैरिटी का सिस्टम बनाया गया है ना, प्राइवेट प्राइवेटली लोग जाकर मदद करते हैं गरीबों की, ये कितना सही है। तो वो बोलता है, अरे क्या सही है, मैं तो हैरान हूँ कि लोग इतने बेवकूफ़ कैसे हो सकते हैं कि ऐसे ही ज़िंदगी में पहली बार किसी इंसान से मिले, मतलब किसी गरीब से मिले और उसके ऊपर बेवकूफ़ी की तरह पैसा खर्च कर दिया, चैरिटी के नाम पे फिजूल खर्ची कर देते हैं, मुझे समझ में नहीं आता। जबकि सरकार ने कानून बना रखे हैं ना, सरकार इतना सब देती रहती है, फिर भी साले रोते रहते हैं जब देखो। अगर मुझे मौका मिले तो इनकी मदद करने वालों को मैं बताऊं कि इनकी मदद करके तुम आलस को बढ़ावा दे रहे हो, और देखना तुम मौका मिलने पर यही लोग तुम्हें धोखा देंगे, इनकी असली जगह यहाँ पर नहीं है, इनकी असली जगह जेल में है। तभी वहाँ पर एक बूढ़ा भिखारी आ गया। उस भिखारी ने कोई पुराने किसी के दिए हुए कपड़े पहन रखे थे, जो किसी अमीर ने उसको दिए होंगे, फटे पुराने हालत में थे। भिखारी आकर बोलता है कि कुछ दे दो, मैं शौक से भीख नहीं मांगता हूँ, मेरी मरती हुई बीवी और पांच भूखे बच्चों के लिए भीख मांगता हूँ। साफ दिख रहा था कि वो आदमी झूठ बोल रहा है। मुझ पर तो उसकी बातों का असर नहीं हुआ, लेकिन मैन इन ब्लैक मेरा दोस्त वो पिघल गया। अभी तो वो बड़ी बड़ी बातें कर रहा था, अचानक उसके अंदर दूसरे इमोशंस जाग गए।
अब वो फंस गया, मुझे भी नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे सामने तो बड़ी बड़ी बातें कर रहा था और उसके अंदर जो असली इमोशंस हैं वो अब जाग गए। मुझे साफ दिख रहा था कि वो अचानक से दो इमोशंस के बीच में फंस गया है और अब वो मदद तो करना चाहता है लेकिन मेरे सामने कर नहीं सकता। तो मैंने अपनी मुंडी घुमा ली, दूसरी डायरेक्शन में देखने लगा। वो पीछे से एक चांदी का सिक्का उसको देता है और बोलता है कि जाओ यहाँ से, जाके रोजी रोटी कमाओ, झूठी बातों से भीख मांगना बंद करो, तुम क्या समझते हो हम तुम्हारी बातों में आ जाएंगे। इतने में उसने एक चांदी का सिक्का दे दिया उसको। उसे लग रहा था कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि उसने अभी अभी क्या किया। वो आगे भी मुझे कहानियाँ सुना ही रहा था कि मैं धोखेबाजों को तुरंत पकड़ लेता हूँ, अगर मैं मजिस्ट्रेट होता ना तो इन भिखारियों से पहले निपटता, जेलों को बड़ा करता ताकि इनकी तादाद को उनके अंदर डाला जाए। उसने बताया कि दो लेडीज थी जिनको भिखारियों ने लूट लिया था। वो कुछ और बोलने ही वाला था, तीसरी कहानी सुनाने ही वाला था कि एक और भिखारी आ गया जिसका एक लकड़ी का पैर था। देखने में लग रहा था पहले किसी जहाज पर काम करता था। मैं तो उस पर कोई ध्यान दिए बिना, उसको नोटिस किए बिना आगे बढ़ ही रहा था, लेकिन मेरा दोस्त, मैंने पलट कर देखा तो मेरा दोस्त वहीं पर खड़ा था। शायद वो मुझे एक एग्जाम्पल देना चाह रहा था कि देखो इस इंसान के जरिए मैं तुम्हें बताता हूं कि धोखेबाजों को कैसे पकड़ा जाता है। उसने एक गुस्से भरा लुक देते हुए उस लकड़ी के पैर वाले आदमी से पूछा, अरे भाई कौन सी लड़ाई लड़ी थी तुमने जो तुम्हारा एक पैर चला गया? वो आदमी भी गुस्सा दिखाते हुए बोला, एक प्राइवेट शिप था साहब, जिस पर लड़ते हुए मैंने अपने देश के लोगों के लिए जान दे दी, उन लोगों को बचाते बचाते जो लोग घर पर रहकर कोई काम नहीं करते। देखो मेरा पैर चला गया। बस इस जवाब पर मेरा दोस्त पिघल गया। ऐसा लग रहा था जैसे वो पिघलने के लिए खड़ा था। अब उसके पास कोई और सवाल पूछने को तो थे नहीं। वो सोचने लगा कि कैसे मैं इंसान की इस इंसान की मदद करूं, किसी की नज़र में आए बिना, खास करके मेरी नज़र से बचाकर उसकी मदद करना चाहता था। उसने देखा वो लकड़ी के पैर वाला आदमी माचिस बेच रहा था, चिप्स बेच रहा था। इसने उसे महंगे में खरीद लिया। पहले तो उस आदमी ने इसे हैरानी से देखा कि ये इतने महंगे में क्यों खरीद रहा है। फिर जल्दी जल्दी करके मैन इन ब्लैक को उसने अपना सारा सामान बेच दिया। अब ये अपने खरीदारी किए हुए सामान को लाकर मुझे बोलता है, चोरी का माल रखते हैं साले ये लोग, तभी तो आधी रेट में बेच देते हैं, देखो कैसे बेच दिया मुझे आधे रेट में। उसको लग रहा था मुझे नहीं पता कि उसने अभी क्या किया। वैसे इन चिप्स के बहुत सारे फ़ायदे हैं इन माचिसों के। वो माचिसों के अच्छे अच्छे यूज़ बता ही रहा था कि एक और प्रॉब्लम सामने आकर खड़ी हो गई। इस बार प्रॉब्लम एक औरत थी जो चिथड़ों में आकर खड़ी हुई थी। उसके हाथ में एक बच्चा था और पीछे उसकी पीठ पर भी एक बच्चा था। वो औरत गाना गा रही थी। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि वो गा रही है या रो रही है।
ये एक ऐसा सीन था जिसे मेरा दोस्त बर्दाश्त नहीं कर पाया। उसने ये भी नहीं देखा कि मैं वहाँ पर खड़ा हूँ। उसने तुरंत अपनी जेबों में हाथ डाला ये टटोलने के लिए, ये देखने के लिए कि उसकी जेब में कुछ पैसा है क्या। लेकिन अभी तक उसने अपना सारा पैसा लुटा दिया था दूसरे भिखारियों पर, दो भिखारियों पर जो पहले मिले थे। उसने जरा भी देरी नहीं दिखाई और अपनी खरीदारी की हुई चीज़ें, यानी वो माचिस जिसकी तारीफ़ कर रहा था, उस औरत के हाथ में रख दी। और यहीं पर यह ऐसे ख़त्म होता है दोस्तों।
अब जब आपने ये ऐसे खत्म कर लिया है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये ऐसे समझ में आया होगा दोस्तों। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।